मोदी जी ने क्या किया, कैबिनेट की मीटिंग में पूरा प्रपोजल पास हो गया और उसमें यह हुआ है कि पूरे दे, देशवासी में जितने भी उपभोक्ता हैं गैस के, सबके उसमें 200 रुपये कमी कर दी गई है। विपक्ष के लिए विपक्ष इसमें आपको बताना है दलदल में फंस गया और जो मीटिंग होने जा रही है ये शायद उन्होंने पहले ही ए, मतलब कड़वा नाश्ता दे दिया है, डोज जो है इनको कड़वी दे दी है। और ये मोदी ने पहले इनके मुंह पे लालीपॉप की जगह, आपको बताना है, कहना नहीं चाहिए, एक प्रकार से वो, वो शिमला मिर्च एक प्रकार से इनको नाश्ते में दे दी है और ये लोग समझ नहीं पाएंगे, बड़ी मिर्च देख करके खा जाएंगे और इनकी मजबूरी ना ये लील सकेंगे ना खा सकेंगे। और आपको बताना है ये पूरे 2024 तक उसी में चिल्लाते रहेंगे और कहीं पर भी इनके मुंह से मिठास की अब बात निकलने, आपस में लड़ेंगे, आप देखिएगा खूब कड़वा ये लोग बोलेंगे, आपस में खूब लड़ेंगे और मुकाबला नहीं कर पाएंगे।
2024 लोकसभा चुनाव और रक्षाबंधन के इस पर्व पर मोदी सरकार ने आम जनता को बड़ा तोहफा दिया है। जी हां, 200 रुपये जो हैं घरेलू गैस सिलेंडर पर कम कर दिए गए हैं, कटौती की गई है। तो ये बड़ी राहत आम जनता को मोदी सरकार ने दी है, जिसकी घोषणा कर दी गई है। इस पूरे मामले पर विस्तार से बातचीत करेंगे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी मेरे साथ हैं। अजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो ये बड़ा ऐलान मोदी सरकार की ओर से किया गया है कि 200 रुपये जो हैं वो घरेलू गैस सिलेंडर पर कम किए जाएंगे। क्या कहेंगे आप, जिस तरीके से विपक्ष के कहीं ना कहीं जो मंसूबे थे उस पर एक बड़ा प्रहार मोदी सरकार ने किया है?
देखिए, ये एक्चुअली में मोदी सरकार ने बहुत धीरे से बहुत बड़ा झटका दे दिया है, बड़ा जोर का झटका दे दिया है। और आपको बताना है कि अभी तक एक ही विपक्ष टोटल एक हो करके उनका ऐसा है कि मोदी से चूँकि मुकाबला नहीं कर पाएंगे हर पार्टी का, इसलिए सब लोग एक हो करके इनका विरोध करो। तो उनका कहना था महंगाई मेन मुद्दा था, जो महंगाई, अब महंगाई वाली बात ही ख़त्म हो गई। अब है क्या है कि मोदी जी ने क्या किया, कैबिनेट की मीटिंग में पूरा प्रपोजल पास हो गया और उसमें यह हुआ है कि पूरे दे, देशवासी में जितने भी उपभोक्ता हैं गैस के, सबके उसमें 200 रुपये कमी कर दी गई है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने 200 रुपये कर, कम कर दी है। अब स्टेट गवर्नमेंट की आगे जिम्मेदारी है कि वो कम करें। नियम यही होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट पेट्रोल या उस पर कम करती है, उसके बाद स्टेट अपने अपने हिसाब से करते हैं। वहीं आपको बताना है कि उनके साथ BJP के साथ एक प्लस पॉइंट ये है कि दुनिया का सबसे सस्ता सिलेंडर जो है 450 रुपये का मात्र वो पंज, वो, वो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट शिवराज सिंह चौहान दे रहे हैं।
अब ये और भी गवर्नमेंटों को चाहिए, ममता को चाहिए, कर्नाटक वालों को चाहिए कि वो, वो चाहे तो फ्री कर दें गैस है, और ये बंगाल गवर्नमेंट चाहे, झारखंड चाहे, छत्तीसगढ़ चाहे, तमाम गवर्नमेंट ऐसा कर सकती हैं अगर वो करना चाहे, राजस्थान गवर्नमेंट चाहे तो। एक तो ये रहा, इससे ये फ़ायदा ये रहा कि आप समझ लीजिए, एक तो उज्ज्वला योजना में 9 करोड़ 15 लाख लोग लाभान्वित हो रहे थे, 9 करोड़ 15 लाख, एक परिवार में 8 लोग होते हैं, तो आप समझ लीजिए लगभग पैंतालीस करोड़ लोग लाभान्वित हो रहे थे फ्री की गैस से। अब ये 200 रुपये कम कर दिया गया। अब स्टेट की अपनी अलग जिम्मेदारी, तो जैसा मध्य प्रदेश में 450 रुपये कर दिया, ऐसा ही मोदी जी ने आगे बढ़ा, तो इनका जो जो विपक्ष है उसको भी क्या करना चाहिए उस जवाब में, तो जो
लेकिन यहाँ पर बात चुनावों की है, 2024 में लोकसभा चुनाव है, महँगाई एक बड़ा मुद्दा जिसे विपक्ष मान रहा है कि मोदी सरकार को इससे हराया जा सकता है, लेकिन उसी को लेकर जो दांव सरकार की ओर से चला गया, क्योंकि ना सिर्फ जो रसोई गैस सिलेंडर के दाम हैं 200 रुपये कम करने का ऐलान हो चुका है, बल्कि इसके अलावा जो फ्री राशन स्कीम है जिसको लेकर आरोप सरकार पर कई बढ़े गए, लेकिन उसे भी बढ़ाने का फैसला लिया गया है जून 2024 तक। तो आपको क्या लगता है कि क्या अब विपक्ष के पास कोई ऐसा तरीका बचा है कि जिससे सरकार पर सवाल उठा पाए या सरकार को घेर पाए? क्या लगता है आपको?
देखिए, विपक्ष सरकार को वैसे भी नहीं घेर पा रहा था। जिन जिन मामलों को उन्होंने लिया, चौकीदार चोर है उस पर भी, अगस्ता वाले उस पर लिया, विमान पे लिया, अडानी वाले जो जो मुद्दे लिए सारे फेल्योर हुए। सब जगह इन्होंने जाके माफ़ी मांगी, सब जगह माफ़ी मांगी, सब जगह ये हुए। ये मुद्दा महँगाई का ऐसा था जो मजबूत मुद्दा था, विपक्ष अगर लेके चलता तो बात खत्म हो गई। दूसरा था कि आदमी भूखों मर रहे हैं, इनके नेता जब भी बाहर जा रहे हैं तो ये कह रहे हैं कि यहाँ भुखमरी का आदमी को खाने का नहीं, ये नहीं, और यहाँ बेरोजगारी ये सब। तो इन सब का जवाब है कि हर एक को गैस भी फ्री मिल रही है, इतने लोगों लगभग 45 करोड़ उससे लोग लाभान्वित हैं, सब जगह सिलेंडर के दाम कम हो गए। अब इनको आगे आना है, ये साढ़े चार सौ रुपये की जगह दो सौ रुपये सिलेंडर कर दें अपने राज्य में, ये कर नहीं सकते। आपको बताना इसी बात में धड़ाम हो जाएंगे। 2024 में जब चुनाव होगा तो सब लोग यही कहेंगे मध्य प्रदेश वाला चार साढ़े चार सौ में दे रहा, तुम क्यों नहीं दे रहे हो कर्नाटक, तुमने कहा था सब कुछ फ्री कर देंगे। तो आप सबको हम बतला रहे हैं कि ये स्थिति हो जाएगी ममता बनर्जी की पोजीशन। अब समस्या है कि अगर ये ये सरकारें जो विपक्ष की अगर दे देंगी इतनी सब्सिडी तो इनके खर्चे कहाँ से चलेंगे। चलिए बिहार की तो बात अलग है, बिहार में शराब का व्यापार वैसे नंबर दो पे चल रहा है है और लालू यादव वगैरह समझदार हैं, उन्होंने इतना पैसा चारा उसमें कर लिया, उधर लैंडफॉल उस पर, और जगह बड़ी पोजीशन टफ हो जाएगी। तो आपको बताना है विपक्ष के लिए, विपक्ष इसमें आपको बताना है दलदल में फंस गया। और जो मीटिंग होने जा रही है ये शायद उन्होंने पहले ही ए, मतलब कड़वा नाश्ता दे दिया है, डोज जो है इनको कड़वी दे दी है। और ये मोदी ने पहले इनके मुंह पे लालीपॉप की जगह, आपको बताना है, कहना नहीं चाहिए एक प्रकार से वो शिमला मिर्च एक प्रकार से इनको नाश्ते में दे दी है और ये लोग समझ नहीं पाएंगे, बड़ी मिर्च देख करके खा जाएंगे और इनकी मजबूरी ना ये लील सकेंगे ना खा सकेंगे। और आपको बताना है ये पूरे 2024 तक उसी में चिल्लाते रहेंगे और कहीं पर भी इनके मुंह से मिठास की अब बात निकलने, आपस में लड़ेंगे, आप देखिएगा खूब कड़वा ये लोग बोलेंगे, आपस में खूब लड़ेंगे और मुकाबला नहीं कर पाएंगे। तो उज्ज्वला में दिया है, ये 400 रुपये सस्ता किया है उज्ज्वला में, और उज्ज्वला में 400 रुपये सस्ता करने पे क्या है, सभी लोगों को उसका फ़ायदा मिलेगा। अभी क्या है कि एक्चुअली में जैसे इन्होंने अनाज कट किया है तो अनाज का इक्यासी दशमलव पैंतीस करोड़ लोग लाभान्वित हो रहे थे अभी तक। अब इन्होंने जून 2024 तक कर दिया, उसी के बीच में चुनाव होगा तो आदमी के अंदर फीलिंग क्या आएगी आम मतदाता के अंदर, भैया हमको जून 2024 तक राशन मिलेगा फ्री में। तो उनका कहना जब हमको खाने पीने को मिल ही रहा है तो हम आपके खिलाफ क्यों जाएं। अब लोग जाके समझाएंगे ये ठीक नहीं वो ठीक नहीं, तो पब्लिक यही कहेगी भैया हमको फ्री में खाना मिल रहा, गैस सस्ती मिल रही, तो हम यहीं ठीक हैं, बेहतर है। और 2024 के बाद अगर चुनाव हो गया, अगर विपक्ष आ गया तो ये भी मिलना बंद हो जाएगा। इस चक्कर में भी आपको बताना है कि आम पब्लिक के अंदर रहेगा कि मोदी ही दोबारा लाओ, इसकी काट विपक्ष ढूंढ नहीं पाएगा। चूँकि हम आपको बता रहे हैं अगर विपक्ष डाल डाल है तो मोदी भी पात पात है। तो दूसरा बात है, मोदी को कोई हल्के में ले, अगर मोदी हल्के होते हैं तो आप समझ लीजिए कि Rahul gandhi जैसे लोग जरा सा इतना बड़ा लीडर, इतना मतलब छोटा लीडर ना हो जाता, बड़े-बड़े लीडर आप समझ लीजिए उनसे जो भी टकराए, बघेला जैसे संन्यास ले गए तमाम लोग। तो आपको बताना है विपक्ष के लिए बहुत बड़ा झटका है। और इसका आपको बताना है, दूसरी आपको बताना है, कोरोना का घाटा अभी पूर्णतया पूरा नहीं हो पाया, तब ये चीज़ कर लेना बहुत बड़ी बात है देश के लिए, बहुत बड़ी बात। कोरोना का घाटा पूरा नहीं हुआ और ये इन्होंने इतनी बड़ी घोषणा कर दी, तो ये देश के लिए एक बहुत अच्छी बात। 100 रुपये अभी इन्होंने कॉमर्शियल उस पर भी कम कर दिया था, कॉमर्शियल उस पर भी कम, कॉमर्शियल सिलेंडर पे भी 100 रुपया अभी क-, कम कर दिया था, और जिससे कि आप समझे कॉमर्शियल उस पर भी राहत दी इन्होंने, आम डोमेस्टिक उसको भी दी और उज्ज्वला वालों को दी।
उस पे किस पे?
वास्तव में देश के लोगों को अनाज और, आ, ईंधन, ये चीज़ें जैसे कहते नहीं थे रोटी कपड़ा मकान, तो वास्तव में मोदी ने यह अवेलेबल कराया। मकान भी हिंदुस्तान में वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा लोगों को प्रेजेंट किए गए, रोटी की गई, रोटी के लिए ये रोटी पकाने के लिए महिलाओं को इतनी बड़ी तकलीफ़ होती थी, उनको उज्ज्वला दिया गया। तो हमारे ख्याल में लोग कहते भी हैं जहाँ भी चुनाव होता है ममता बनर्जी रोटी कपड़ा मकान, हर जगह रोटी कपड़ा मकान, तो रोटी कपड़ा मकान उन्होंने दे दिया और जनता को यही चाहिए था। अब विपक्ष वहाँ पे क्या करेगा? देखिए ममता बनर्जी ने भी सिर्फ रोटी कपड़ा मकान के नाम पे ही वोट मांगा था, और ममता बनर्जी जो जीत के आई थी, सिर्फ बस इसी नारे से जीत करके आई थी, रोटी कपड़ा मकान। महाराष्ट्र में भी यही पोजीशन थी, सिर्फ एक ही चीज़ मांगी जाती, रोटी कपड़ा मकान। मोदी ने क्या किया, वो चीज़ टोटल अवेलेबल करा दी। कर्नाटक में भी यही हुआ, उन्होंने कहा था कि हम अन्न देंगे, ये देंगे, नौकरियां देंगे, फ्री में ये देंगे, जितना जितना फ्री में घोषणा किया था, यही इन्होंने किया केजरीवाल ने। मोदी ने प्रैक्टिकल दे रखा, केजरीवाल ने जबकि कुछ भी नहीं दिया था, ना राशन दिया था, ना गैस सिलेंडर अपने शासन दिया था, कुछ भी नहीं दिया था, मोदी ने दिया था। मोदी प्रैक्टिकल दे रहे हैं और लगभग ये पचासी करोड़ लोगों को जाएगा।